तो गैस हमारा। पहला TikTok है को उसके लिए तो सबसे पहले मुझे ऐक खाली एरिया चीए तो ये वाली ज subset काफी आदा चीए तो हम अपना पहला TikTok है कि यह पे ट्राय करने वाले तो सब से बहले टो मुझे यहाँ पे उस चंप जामाथ ही ब्लौक रखने हैं जो कि ie forecasted यह वाला color काफी अदा light आता है तो यहाँ पे हम तीन block ऐसे करके लगा देते हैं यहाँ पे भी इसके ऊपर तीन block लगा देते हैं and then उसके बाद guys हमें यहाँ पे इस वाले block को fill कर देना है और यहाँ पे लगाना है हमें glass जो कि इसके बीच वाले में लगने वाला है and इसके बाद guys इसके ऊपर से वापिस से हमें लगा देना है यह यह लोवाली block इसके बाद भाई अब हमें आ जाने इसके पीछे के side पे और यहाँ पे अपने bookshel को लगानी है क्योंकि यह वाला bookshel काफे अच्छा look देता है बाहर से अगर हम देखे तो इतना काम हो रहोने के बाद अब हमें यह करना है कि इसके जमीन पे एक एक block डिक करना है यानि कि इसके अंदर तक डिक करना है तो तीन block ही डिक करते हैं इसके जादा है नहीं तो मैं रखने वाला है सबसे पहले तो एक golden apple देन इस वाले में हम रखते है अपनी carrot को और गास मैंने ज़िए इसके अंदर पे bookshel लगा यह हो भाई सिर्फ योपिस के लिए नहीं बलके इसका use भी होने वाला है इसका use यह होने वाला है कि इस वाले dispenser के अंदर हम रखेंगे अपने enchanted book जो कि भाई अभी मैंने सिर्फ एक book लिए आप लोगों को दिखाने के लिए तो यहाँ पर हम इस वाले book को रख देते हैं और इसके बाद हम इस वाले area को थोड़ा cover कर देते हैं मैंने इस area को cover कर दिया अब हमें लिए अपना photo frame और इसे यहाँ यहाँ पर लगा देना ताकि भाई हमें याद रह सके कि हमने कौन सी चीजे किस वाले dispenser में डाली है और इस वाली को press करेंगे तो भाई हमारा carrot बहार आ चुक है तो इससे आप फिरे में जितना भी चाहिए होता समाल ले सकते हो वैसे समाल तो आपको फिल अप करना होगा सो गैस हमारी दोनों साइट तो परफेक्टली काम कर रहे है अब आप लग सूश रहे हो भाई यह तीसरे वाले का यूज करके दिखा तो इसका यूज करने के लिए हमें और भी कुछ चाहिए जो कि चाहिए हमारा बुक्षेल पहले तो एंड इसके बाद है एंचेंटिंग टेबल अब गाईस आप लग समझी गए होगे मैं क्या करने वाला हो तो सबसे बहले तो अपनी बुक्षेल को भाई यहाँ पे हम लगा देते है एंड गैस मैंने इसलिए बना है ताकि एक ही जगे पर हमारा सारा काम हो जाए तो मैंने यहाँ पर लगा दिये बुक्षेल को और इतिन इतना बुक्षेल काफी है तो अब यहाँ पर रखते है अपने इंचेंटिंग टेबल को जो कि मैं यहाँ पर रखने वाला हुआ और आप देखते है वह नाउलेज भी रहा है यह नहीं तो कैस वह एनिमेशन आप देख पा करें भाई ये बुक शेल से नॉलेज ले रहा है मतलब कि हमारा इंचेंटिंग टेबल यहां पर फाइनली वर्क करेगा तो कैसा अब हमारा नेक्ट काम यह कि भाई इस वाले बटन को यूज करना और अपनी एक बुक लेना और बुक को यहां से एंचेंट करना क्योंकि यहां इन दोनों के अलावा आप इसके आगे और भी से एक्स्पैंड कर सकते हो और यहां पर अलग-अलग बुक रख सकते हो और साइंग बुड लगा कि उनके नाम भी लिख सकते हो एंड उसके बाद गया जैसे आप एक बटन को क्लिक करो कि भाई आपका पूरा बुक बहार आत करते जाएगा और आप यहां से सिंप्ली एंचेंड कर सकते हो और आप पापा मम्मी आगी